तो इस प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है अभी कर्नाटक राज्य का पहला एलएनजी टर्मिनल ये कहां पे स्थापित किया जाएगा? तो आंसर होगा मंगलुरु में। एलएनजी मतलब होता है लिक्विड नेचुरल गैस। तो आपको याद रखना है कर्नाटक का पहला एलएनजी टर्मिनल है ये, जो कि मंगलुरु में स्थापित होगा। ये कर्नाटक का तो पहला है पर देश का छठा है। और आपसे पूछा जाए किस कंपनी की सहायता से इसे स्थापित किया जाएगा, तो सिंगापुर, सिंगापुर की कंपनी। और इस एलएनजी टर्मिनल को स्थापित करने का उद्देश्य क्या है, क्यों किया जा रहा है? तो प्राकृतिक गैस के परिवहन के लिए इसे लिक्विड फॉर्म में लाना ही इसका उद्देश्य है। और गैस को लिक्विड फॉर्म में कैसे लाओगे, तो उसका टेम्परेचर कम करके और फिर उसका परिवहन किया जाएगा। अच्छा, अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए भारत का पहला एलएनजी टर्मिनल ये कहां पे स्थापित हुआ था, तो आंसर होगा नागपुर में। एलपीजी यानी कि लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। अच्छा चलिए बताइए वर्ल्ड एलपीजी एसोसिएशन का अध्यक्ष अभी किसे बनाया गया था? तो आंसर होगा श्रीकांत माधव वैद्य को। एलपीजी में होती है ब्यूटेन और प्रोपेन, और इसमें जो स्मेल आती है किसके कारण आती है? इथाइल मरकैप्टन के कारण आती है। तो ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे। तो आपको बताना है अभी हाल ही में लॉन्च किए गए भारत का पहला स्वदेशी सर्वर का नाम क्या है? तो आंसर होगा रुद्र। तो भारत का पहला स्वदेशी सर्वर आ गया है जिसका नाम रखा गया है रुद्र। इसे किसने बनाया? इलेक्ट्रॉनिक्स एंड IT ministry और सी डैक ने। सी डैक मतलब centre for developing advance computing, जिसका हेडक्वार्टर है पुणे में। तो पूछा जाए रुद्र क्या है, तो ये भारत का पहला स्वदेशी सर्वर है, ये आपको याद रखना है। अच्छा, कुछ और नाम मैं आपको बताता हूं जो भी न्यूज में थे, जैसे कि इंद्रजाल नाम हो गया। पूछा जाए इंद्रजाल क्या है, स्वदेशी ड्रोन डिफेंस सिस्टम है। आईएनएस विक्रांत हमारा स्वदेशी विमान वाहक पोत है। आईएनएस ध्रुव भारत का पहला उपग्रह और मिसाइल ट्रैकिंग जहाज है ये। और प्रलय की बात करेंगे, अभी डीआरडीओ ने पहली बार इसका सफल परीक्षण किया था, सरफेस टू सरफेस मिसाइल है ये। और सिबिर क्या है, S I B I R Sibir, Russia का पहला परमाणु संचालित आइस ब्रेकर है ये। तो ये भी ध्यान रखना आप। बढ़ते आगे। तो इस प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है कि भारत में क्रिप्टो करेंसी पर नजर रखने के लिए देश का पहला क्रिप्टो इंडेक्स IC15 को अभी किसने लॉन्च किया? तो आंसर होगा क्रिप्टो वायर ने। तो ग्लोबल क्रिप्टो सुपर एप्लीकेशन है क्रिप्टो वायर, और इसी ने भारत का पहला क्रिप्टो करेंसी इंडेक्स को लॉन्च किया है जिसका नाम है IC15। तो इस इंडेक्स में दुनिया के सबसे अधिक ट्रेड होने वाली 15 क्रिप्टो करेंसीज की परफॉर्मेंस को ट्रैक किया जाएगा। अच्छा, क्रिप्टो करेंसी मतलब एक तरह से डिजिटल करेंसी, वर्चुअल करेंसी आप इसे बोल दीजिए, जिसे आप रियल में नहीं छू सकते हो, ये कंप्यूटर पे चलती है, ब्लॉकचेन सिस्टम पे आधारित है ये करेंसी। आ, कुछ प्रश्न अगर मैं आपको रिलेट करके बताऊं तो पहला प्रश्न तो ये बनेगा कि अभी किस देश ने बिटकॉइन, बिटकॉइन जो है ये पहली डिजिटल करेंसी है, तो बताओ किस देश ने बिटकॉइन को लीगल करेंसी अभी घोषित किया? तो आंसर होगा अल सल्वाडोर ने। इस तरह से ये पहला देश बना बिटकॉइन को लीगल करेंसी घोषित करने वाला। बिटकॉइन के जनक किसको माना जाता है? सातोशी नाकामोतो को। और इनसे भी एक प्रश्न बन जाएगा, अभी किस देश में बिटकॉइन के संस्थापक सातोशी नाकामोतो की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो आंसर क्या होगा? हंगरी। अच्छा बताओ भी किस देश ने क्रिप्टो करेंसी कारोबार के लिए दुनिया के सबसे बड़े एक्सचेंज प्लेटफॉर्म बिनासे को बैन कर दिया? तो आंसर होगा ब्रिटेन ने। वैसे अभी नाइजीरिया ने भी अपनी क्रिप्टो करेंसी को लॉन्च करने की घोषणा की थी और उसका नाम क्या रखा? ई नायरा। और एक रिपोर्ट आई थी, उसमें बताया क्रिप्टो अपनाने के मामले में भारत कौन से स्थान पर है? तो आंसर होगा दूसरे स्थान पे, पहले पे वियतनाम है। तो ये आप ध्यान रखना, बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, अभी हाल ही में भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन कहां पे किया गया? तो आंसर होगा हैदराबाद में। हमारे जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्टर है ना जितेंद्र सिंह, उन्होंने ही भारत के पहले ओपन रॉक म्यूजियम का उद्घाटन किया। कहां पे? हैदराबाद में। तो यहां पे होगा क्या? तो जैसा कि म्यूजियम में होता है, यहाँ पे जो लोग हैं वो रॉक यानी कि चट्टानों के बारे में और ज्यादा जानकारी ले सकेंगे। यहाँ पे पृथ्वी के हजारों साल पुराने चट्टानों आपको देखने को मिलेगी। देखो चट्टानों से मैं आपको बता दूं, चट्टानें आपको मुख्य रूप से तीन प्रकार की मिलेंगी। एक होती है आग्नेय, जिसके इंग्लिश में कहते हैं इग्नियस रॉक। एक होती है अवसादी चट्टानें यानी कि सेडिमेंट्री रॉक, और एक होती है कायांतरित चट्टानें यानी कि मेटामॉर्फिक रॉक। देखो जो आग्नेय यानी कि इग्नियस रॉक होती है, ये ज्वालामुखी का जो लावा होता है ना, जब वो ठंडा हो जाता है तो उससे बनती है वो चट्टानें, उन्हें कहा जाता है आग्नेय चट्टानें। उदाहरण इसका क्या हो गया? ग्रेनाइट हो गया, बेसाल्ट हो गया। अवसादी चट्टानें यानी कि सेडिमेंट्री रॉक क्या होती है? इनका निर्माण आग्नेय चट्टानों से ही होता है, इन्हें परतदार चट्टानें भी कहा जाता है। इनके उदाहरण दीजिए, बलुआ पत्थर हो गया, डोलोमाइट हो गया, चूना पत्थर हो गया। और तीसरी मैंने आपको बताया कायांतरित चट्टान, मेटामॉर्फिक रॉक। तो टेम्परेचर, प्रेशर और केमिकल रिएक्शन के कारण जब आग्नेय और अवसादी चट्टानों का रूप बदल जाता है ना, जिसे ही रूपांतरित या कायांतरित चट्टान कहा जाता है, मेटामॉर्फिक रॉक कहा जाता है। इसका उदाहरण दीजिए तो आंसर होगा संगमरमर। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। एक प्रश्न का मेरे उत्तर देते जाइए, हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है? हम बढ़ते हैं आगे। अभी किस जिले में असम के पहले खेल विश्वविद्यालय का उद्घाटन किया गया? डिब्रूगढ़ में। तो हमारे शिपिंग मंत्री और आयुष मंत्री हैं सर्बानंदा सोनोवाल। उन्होंने असम के डिब्रूगढ़ जिले के चबुआ में असम के पहले खेल विश्वविद्यालय का उद्घाटन किया और इसे श्री श्री अनिरुद्ध देव स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी कहा जाएगा। मतलब ये मोमोरिया सत्तरिया समुदाय के महान संत के नाम पर स्थापित किया जा रहा है। अच्छा, असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर है। और मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा है और गवर्नर है जगदीश मुखी। बढ़ते आगे।
फिर बताइए, ये भी इंपॉर्टेंट है कि कौन सा शहर जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर बन गया है? तो आंसर होगा कोच्चि। एक्चुअली में कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड ये 23 इलेक्ट्रिक बोट बनाएगा और इन्हीं को कहा गया यहाँ पे वाटर मेट्रो, जल मेट्रो। तो कहाँ पे बनेगी याद रखना, कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड में। कितनी बनेगी? 23, जिनमें से पहली नाव को अभी जल में उतार दिया गया और उसका नाम रखा है मुजरिस। तो प्रश्न क्या है, फिर से पढ़ो, कौन सा शहर जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर बन गया है? तो आंसर क्या होगा? कोच्चि होगा। जो मतलब इलेक्ट्रिक बोट है ना, उन बोट को ही मेट्रो कहा गया है, जल मेट्रो कहा गया है। और इसमें कौन सा देश सहायता कर रहा है? तो आंसर होगा जर्मनी। और कोच्चि कहां पर है? केरल में है। अच्छा मुझे बताओ, भारत के पहले डिजिटल यूनिवर्सिटी का उद्घाटन कहां पे किया गया? तिरुवनंतपुरम, केरल में। और भारत का पहला श्रमिक आंदोलन संग्रहालय कहां पे खोला गया? ये भी केरल में। और बताओ, दुनिया का पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित जेनेटिकली मॉडिफाइड रबड़ का पौधा कहां पे लगाया गया? असम में। और भारत का पहला ड्रोन फॉरेंसिक अनुसंधान केंद्र कहां पे शुरू हुआ? तो आंसर होगा केरल में ही। उसके अलावा कुछ और प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं, बताओ, भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व स्थापित करने वाला पहला राज्य कौन सा बना? तमिलनाडु। कहां पे स्थापित किया? पाक खाड़ी में। डुगोंग इसको इंग्लिश में कहते हैं सी काउ। और रोपवे सेवाओं का उपयोग करने वाला, सार्वजनिक रूप से रोपवे सेवाओं का उपयोग करने वाला पहला भारतीय शहर कौन सा बना? वाराणसी। और भारत का पहला खाद्य सुरक्षा संग्रहालय कहाँ पे खुला? तमिलनाडु में। देश की पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी आपने कहा केवड़िया गुजरात है। देश का पहला ग्रेन एटीएम कहाँ पे खुला? गुरुग्राम हरियाणा में। और भारत का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र कहाँ पे खुलेगा? पटना में। जबकि भारत का पहला वन चिकित्सा केंद्र कहाँ पे खुला? उत्तराखंड में। अब एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं, आपको बताना है सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला नेशनल पार्क कौन सा बना और वो है कहाँ पे? बताओ, हम बढ़ते हैं आगे। बताना है आपको कि 15 से 18 वर्ष आयु वर्ग के बच्चों का टीकाकरण करने वाला देश का पहला राज्य या यूनियन टेरिटरी कौन सा बन गया? तो आंसर होगा लक्षद्वीप। तो पहला प्रश्न तो यहां से यही बन जाएगा, 15 से 18 वर्ष आयु वर्ग के बच्चों का टीकाकरण कब से शुरू हुआ? 3 जनवरी 2022 से। और लक्षद्वीप पहला यूनियन टेरिटरी बन गया है 15 से 18 वर्ष आयु वर्ग के बच्चों का टीकाकरण करने वाला। अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए 100% टीकाकरण करने वाला, यानी कि दोनों डोज लगाने वाला पहला यूनियन टेरिटरी कौन सा बना था, तो आंसर होगा अंडमान निकोबार। पहला राज्य बना था हिमाचल प्रदेश, पहला जिला बना था हिमाचल प्रदेश का किन्नौर जिला, पहला गांव जम्मू कश्मीर का वयान गांव बना था। और अगर पूछे टीबी मुक्त होने वाला पहला यूनियन टेरिटरी कौन सा बना था, लक्षद्वीप बना था।
अब बताइए, सुअर से हृदय प्रत्यारोपण हार्ट ट्रांसप्लांट प्राप्त करने वाले दुनिया के पहले व्यक्ति कौन बन गए? David Bennett. David Bennett ये एक अमेरिकी व्यक्ति है जो अभी अनुवांशिक रूप से संशोधित सुअर से हार्ट ट्रांसप्लांट प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति बन गए हैं। ये डेविड बेनेट है और डेविड से आपको याद आएगा डेविड डायोप का नाम, ये फ्रांस के लेखक है। अभी इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार जीता था इन्होंने अपने novel at night all blood is black के लिए। और डेविड से फिर याद आएगा आपको डेमन गलगुट का नाम, बुकर पुरस्कार जीता इन्होंने इनके नॉवल द प्रॉमिस के लिए। ये इंपॉर्टेंट नाम है, इनको ध्यान रखना। बढ़ते आगे। तो आपको बताना है अभी हाल ही में कौन विश्व व्यापार संगठन में लीगल ऑफिसर के पद पर चयनित हुई है? तो आंसर होगा स्वाति शर्मा। तो राजस्थान के झुंझुनू की है ये स्वाति शर्मा, जिनको वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में लीगल ऑफिसर बनाया गया। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जिसकी स्थापना होती है 1 जनवरी 1995 में, इसमें आपको टोटल मेंबर देश मिलेंगे 164, हेडक्वार्टर इसका जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। और इसकी अभी पहली महिला डायरेक्टर जनरल कौन बनी थी? नागोजी ओंकाजा इवेला, जो कि नाइजीरिया से हैं। अच्छा, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? क्रिस्टलिना जॉर्जिवा। और इसकी जो अभी गीता गोपीनाथन थी, जो अभी तक चीफ इकोनॉमिस्ट थी, वो क्या बन गई है? फर्स्ट डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर बन गई है। और अभी वर्ल्ड बैंक के शिक्षा सलाहकार कौन बने थे? रणजीत सिंह डिसाले बने थे। अच्छा, अभी वर्ल्ड बैंक ने कौन से इंडेक्स को बंद कर दिया? तो याद रखना ease of doing business index को। बाकी कृति करंत की बात करते हैं, वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला बनी। Dhriti Banerjee zoological survey of India की पहली महिला अध्यक्ष बनी। और प्रियंका मोहिते माउंट अन्नपूर्णा, जो कि आपको मिलेगी नेपाल में, इसको फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी ये। ध्यान रखना, ये भी बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, जनवरी 2022 में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल आतंकवाद विरोधी समिति की अध्यक्षता कौन कर रहा है? तो आंसर होगा भारत। अच्छा, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में टोटल मेंबर कितने हैं? 15 हैं, जिसमें से 5 तो परमानेंट होते हैं और 10 होते हैं नॉन परमानेंट। जो ये 5 परमानेंट होते हैं, पहले तो बात कर लें ये कौन कौन से हैं। रशिया है, फ्रांस है, अमेरिका है, चाइना है और इंग्लैंड है। और इन्हीं के पास होती है वीटो पावर। वीटो पावर का क्या फायदा हो गया? अगर किसी भी टॉपिक पे कोई बात चल रही है और एक ने भी उसे मना कर दिया, मतलब असहमत हो गया, तो फिर उस बात को आप पास नहीं कर सकते हो। मतलब कोई कुछ भी हो गया, वो कोई भी कानून हो गया या कुछ भी बात हो गई, तो एक ने भी अगर देश ने मना कर दिया तो फिर उसे लागू नहीं किया जाएगा, वो कैंसिल हो जाएगा वहीं पे। और ये जो 10 नॉन परमानेंट देश होते हैं, इसी में भारत शामिल है। इनका कार्यकाल 2 साल का होता है। इंडिया भी 8वीं बार इसमें शामिल हुआ है। तो इस यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने ही एक समिति बनाई हुई है, आतंकवाद विरोधी समिति, तो इस समिति का अध्यक्ष बनाया गया है भारत को जनवरी महीने के लिए। पिछली बार ये 2012 में बना था। अच्छा, आतंकवाद विरोधी से आपको याद होगा शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन ने एक एंटी टेरर एक्सरसाइज का आयोजन किया था, उसका नाम था पाब्बी एक्सरसाइज। अच्छा, मुझे बताओ United Nation Women's Award for Leadership Commitment 2021 को किसने जीता था? दिव्या हेगड़े ने। और यूनाइटेड नेशन ने किस वर्ष को मोटे अनाज का अंतरराष्ट्रीय वर्ष ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप में घोषित किया? 2023 को। और वैसे आपको बता दूं, संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद में अभी भारत भी 2022 से लेकर 2024 तक मेंबर बना है। इसमें टोटल मेंबर होते हैं 54। और भारत को यूनेस्को के कार्यकारी बोर्ड के लिए फिर से चुना गया अभी 2021 से लेकर 2025 तक के लिए, यानी कि चार सालों के लिए। बाकी आप जानते ही हो यूनाइटेड नेशन की स्थापना होती है 24 अक्टूबर 1945 में, इसीलिए तो 24 अक्टूबर को हम यूनाइटेड हम यूनाइटेड नेशन डे मनाते हैं। हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में और इसके सेक्रेटरी जनरल हैं एंटोनियो गुतेरेस, जो कि पुर्तगाल से हैं। अब एक प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा, इसके जो पूर्व सेक्रेटरी जनरल थे बान की मून, अभी उनकी ऑटोबायोग्राफी आई थी, उसका नाम आपको बताना है कमेंट बॉक्स में टाइप करके। और हो सकता है आपको ये प्रश्न तो मैं पहले भी पूछ चुका हूं, ये इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं बार बार पूछूंगा ताकि आपका रिवीजन हो सके, कम से कम इस बहाने तो आप कमेंट बॉक्स में लिखोगे। अभी हम बढ़ते हैं आगे। तो बताइए अभी हाल ही में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का नया महासचिव किसे बनाया गया? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो आंसर होगा झांग मिंग को। तो चाइना के वरिष्ठ राजनयिक हैं झांग मिंग और अभी इन्हीं को शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का नया महासचिव बनाया गया है। और ये किनका स्थान लेंगे? व्लादिमीर नोरोव का स्थान लेंगे, जो कि उज्बेकिस्तान के पूर्व विदेश मंत्री थे। देखो, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की पहले बात करते हैं। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? शंघाई में नहीं है, शंघाई सोच के शंघाई मत कर देना, बीजिंग चाइना में इसका हेडक्वार्टर है। और सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न, current affairs का प्रश्न, इसका भी नवा मेंबर कौन सा बना था? ईरान बना था। और 2021 में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की अध्यक्षता जो इसकी 21वीं बैठक हुई थी, कहां पे हुई थी? दुशानबे में, ताजिकिस्तान की कैपिटल दुशानबे में। और अभी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन ने एक आतंकवाद विरोधी अभ्यास भी किया था जिसका नाम है पीसफुल मिशन 2021। कहां पे? रशिया में, सितंबर में हुआ था। इसमें भारत ने भी पार्टिसिपेट लिया था और भारत तो करेगा ही सही क्योंकि भारत एससीओ का मेंबर है। और इसी तरह का एक और पाब्बी एंटी टेरर एक्सरसाइज 2021 हुआ था उज्बेकिस्तान के ताशकंद में। तो वैसे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में कौन कौन से देश हैं? अब तो नौ हो गए, तो वो नौ देश कौन कौन से हैं? भारत, पाकिस्तान, चाइना, रशिया और जो मध्य एशियाई देश हैं यानी कि कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, लेकिन याद रखना इसमें तुर्कमेनिस्तान शामिल नहीं है।
और अभी ईरान शामिल हो गया। तो ये भी एक अच्छा देखो बनने में तो अच्छा क्वेश्चन बन सकता है कि पूछ ले आपसे कि बताइए शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में कौन सा मध्य एशियाई देश शामिल नहीं है। तो आंसर होगा क्या? तुर्कमेनिस्तान। बाकी मोहम्मद बिन सुलेयम यूनाइटेड अरब अमीरात के हैं। अभी इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल फेडरेशन के पहले गैर यूरोपीय अध्यक्ष बने। अहमद नासर अल रईसी, ये भी यूनाइटेड अरब अमीरात के हैं। ये भी इंटरपोल के अध्यक्ष बने थे। इंटरपोल का हेडक्वार्टर है लियोन फ्रांस में। और Sahdev Yadav international weightlifting federation के प्रेसिडेंट बने। तो ये सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको बताया, इनको ध्यान रखना। बढ़ते आगे बताइए अभी हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री प्रताप सिंह राणे को राज्य मंत्री परिषद में आजीवन कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया? तो आंसर होगा गोवा। गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री हैं ये प्रताप सिंह राणे। उन्होंने विधायक के रूप में 50 साल पूरे कर लिए और इसी उपलब्धि के कारण उन्हें आजीवन कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया अभी गोवा सरकार ने। देखो गोवा की कैपिटल पणजी है। पणजी किस नदी के किनारे स्थित है? मांडोवी नदी के किनारे। यहाँ के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हैं। और अगर आपसे पूछे हर घर के लिए ओडीएफ और बिजली हासिल करने वाला पहला राज्य कौन सा बना, तो आंसर होगा गोवा। अभी डूरंड कप किसने जीता? एफसी गोवा ने। और देश का पहला रेबीज मुक्त राज्य बना गोवा। और भारत का पहला सैंड ड्यून पार्क कहां पे विकसित किया जाएगा? गोवा में। भारत की पहली हरित ऊर्जा अभिसरण परियोजना यानी कि ग्रीन एनर्जी कन्वर्जेंस प्रोजेक्ट ये कहां पे स्थापित की जाएगी? गोवा में ही। हर घर जल वाला पहला राज्य बना गोवा। और देश का पहला जीआई स्टोर ये भी कहां पे खुला? गोवा में। तो ये याद रखना। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए अभी असम राइफल्स उत्तर के 20वें महानिरीक्षक इंस्पेक्टर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आंसर होगा विकास लेखरा को। तो अभी मेजर जनरल विकास लेखरा को असम राइफल्स उत्तर के 20वें महानिरीक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है। वे वीपीएस कौशिक का स्थान लेंगे। वैसे याद रखना असम राइफल्स इसे पूर्वोत्तर का प्रहरी कहा जाता है। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा शिलोंग में। और इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? प्रदीप चंद्रन नायर। वैसे संजय अरोड़ा की बात करेंगे, आईटीबीपी के डायरेक्टर जनरल हैं ये। पंकज कुमार सिंह बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल बने और शीलवर्धन सिंह सीआईएसएफ के नए डायरेक्टर जनरल बने ये। अभी सीआरपीएफ की बात करेंगे तो इसके डायरेक्टर जनरल बने थे कुलदीप सिंह। सीबीआई के कौन बने थे? सुबोध कुमार जायसवाल। ये भी ध्यान रख लेना। बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए पाकिस्तान की पहली महिला सुप्रीम कोर्ट जज कौन होंगी? तो आंसर होगा आयशा मलिक। तो लाहौर हाईकोर्ट की जज हैं ये आयशा मलिक और अभी इन्हीं को सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज बनने की मंजूरी मिल गई है। तो आयशा मलिक का नाम सिंपल सा आपको याद रखना है।
बाकी आयशा अजीज का नाम आपने सुना होगा, जम्मू कश्मीर की 25 साल की है ये आयशा अजीज, और ये बनी थी देश की सबसे कम उम्र की महिला पायलट। और आयशा मुगल के बारे में आपने जरूर सुना होगा, जब मैंने आपको बताया था कि ट्रांसजेंडर महिला को संयुक्त राष्ट्र प्रतिनिधि मंडल में शामिल करने वाला पहला देश कौन सा बना था? पाकिस्तान। तो उन ट्रांसजेंडर महिला का नाम था आयशा मुगल। अच्छा, भारत में सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन थी? फातिमा बीवी। और भारत में सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस तो अभी तक तो कोई नहीं है, लेकिन भविष्य में बन सकती है कौन? एनवी एनवी नागरत्ना। वैसे वर्तमान में हमारे सुप्रीम कोर्ट में कितनी महिला न्यायाधीश हैं? चार हैं, इंदिरा बनर्जी, हिमा कोहली, बेला त्रिवेदी और एनवी नागरत्न। अभी नई तीन बनी है ये, हिमा कोहली, बेला त्रिवेदी और एनवी नागरत्न। चलो दो प्रश्न का जवाब आप दोगे अब। भारत में किसी भी हाईकोर्ट में पहली महिला जज कौन बनी थी और पहली महिला चीफ जस्टिस कौन बनी थी? ये मैं आपको कई बार बता चुका हूं, अब आपकी बारी है। और बताओ नहरों का देश किसे कहा जाता है? ये तो बता ही दोगे आप, पाकिस्तान को कहते हैं क्योंकि उसी की बात चल रही है। बाकी जो पूछे उनका उत्तर दो, अभी हम बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए, बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हाल ही में ओपेक का नया महासचिव किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा हेतम अल घिस को। तो पेट्रोलियम निर्यातक देशों का एक संगठन है ओपेक, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं organisation of the petroleum exporting countries, जिसने अभी कुवैत के हैतम अल घिस को अपना नया महासचिव नियुक्त किया है। देखो ओपेक की स्थापना होती है 1960 में, हेडक्वार्टर कहां पर है? वियना, ऑस्ट्रिया में है। चलो आप तो यही बता दो कि ये जो वियना है ऑस्ट्रिया की कैपिटल, ये किस नदी के किनारे स्थित है? तो मैंने कई बार बताया आपको, डेन्यूब नदी के किनारे। और यहां से भी एक अच्छा प्रश्न बन जाता है कि वो कौन सा देश है जो कि खाड़ी देश तो नहीं है लेकिन फिर भी ओपेक में शामिल है या ओपेक का सदस्य है। तो आंसर होगा वेनेजुएला। मतलब आप देखोगे ओपेक में जो भी देश है वो सभी खाड़ी देश है, मतलब वहां का मेन बिजनेस आपका तेल का बिजनेस है। परंतु वेनेजुएला ये दक्षिण अमेरिका का देश है लेकिन फिर भी ओपेक में शामिल है, इसलिए ये एक अच्छा प्रश्न बन सकता है। और विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात वाटरफॉल एंजल जलप्रपात है जो कि वेनेजुएला में मिलेगा आपको। और वेनेजुएला में घास के मैदानों को क्या कहा जाता है? लानोस। बाकी मोहम्मद बिन सुलेयम यूनाइटेड अरब अमीरात के ये ये और इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल फेडरेशन के पहले गैर यूरोपीय अध्यक्ष बने। नासर अल रईसी ये भी यूनाइटेड अरब अमीरात के हैं, इंटरपोल के नए अध्यक्ष बने। और अलका मित्तल ओएनजीसी की पहली महिला हेड बनी है। और बताओ कुछ समय पहले ओपेक से कौन सा देश अलग हो गया था? कतर हो गया था। तो अभी आपको टोटल मेंबर कंट्रीज मिलेंगे इसमें तेरह, ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
अच्छा बताइए किसे कृषि लागत और मूल्य आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया? आंसर होगा विजय पॉल शर्मा को। तो अभी केंद्र ने विजय पॉल शर्मा को कृषि लागत और मूल्य आयोग के अध्यक्ष के रूप में फिर से नियुक्त कर दिया है। अच्छा कृषि लागत व मूल्य आयोग, इसकी स्थापना होती है 1965 में और इसका काम क्या होता है? एमएसपी का निर्धारण करना, यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस, न्यूनतम समर्थन मूल्य। और कितनी फसलों के लिए होता है? 24। यहां से भी एक अच्छा प्रश्न बन सकता है, किस फसल के लिए एमएसपी निर्धारित नहीं होता? गन्ने के लिए। क्यों? क्योंकि गन्ने के लिए निर्धारित होता है उचित व लाभकारी मूल्य। बाकी देखो, अभी राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के डायरेक्टर जनरल बने थे कौन? G Ashok Kumar. Indian coast guard के 24वें प्रमुख बने थे वीरेंद्र सिंह पठानिया और रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ बने थे विनय कुमार त्रिपाठी। ये नाम भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना। बढ़ते आगे। बताइए एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा उर्जित पटेल को। उर्जित पटेल जो कि आरबीआई के पूर्व गवर्नर थे और अभी इन्हीं को एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। आपको पता है Bharat Asian infrastructure investment bank का संस्थापक सदस्य है, जिसके पास चाइना के बाद दूसरा सबसे बड़ा वोटिंग शेयर है। और ये उर्जित पटेल किनका स्थान लेंगे? डीजे पांडियन का स्थान लेंगे। और उर्जित पटेल से आपको याद होना चाहिए, इन्होंने कुछ समय पहले एक बुक भी लिखी थी। बुक का नाम बता सकते हो क्या? Overdraft saving the Indian saver. बाकी एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक स्थापना होती है 16 जनवरी 2016 को। हेडक्वार्टर इसका बीजिंग चाइना में है और इसके मेंबर कंट्रीज हैं 104। प्रेसिडेंट हैं जिन लेकन, वाइस प्रेसिडेंट बन गए हैं उर्जित पटेल। बाकी बिमल जालान, इन्होंने कौन सी बुक लिखी है? बिमल जालान भी आरबीआई के पूर्व गवर्नर हैं। इन्होंने बुक लिखी है the India story. Viral Acharya ये आरबीआई के पूर्व डेप्यूटी गवर्नर थे, इन्होंने बुक लिखी है quest for restoring financial stability in India. Raghuram Rajan ये आरबीआई के पूर्व गवर्नर हैं, इन्होंने भी बुक लिखी थी जिसका नाम है I do what I do. ध्यान रखना ये। बढ़ते आगे। बताइए हाल ही में किसे अडानी पावर का सीईओ नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा शेर सिंह ख्यालिया को। तो अभी अडानी पावर ने शेर सिंह ख्यालिया को अपना सीईओ नियुक्त किया है। अडानी पावर जिसका हेडक्वार्टर मिलेगा अहमदाबाद में, फाउंडर हैं गौतम अडानी। बाकी जी अशोक कुमार राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन का डायरेक्टर जनरल बनाया गया। अलका मित्तल ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष बनी। V S Pathania Indian coast guard के 24वें डायरेक्टर जनरल बने। और वी के त्रिपाठी, ये नाम भी अभी न्यूज में था। बताइए ये क्या बने हैं? हम बढ़ते हैं आगे। बताइए इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा पियरे ओलिवियर को। अच्छा, आपको याद होगा अभी तक इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की मुख्य अर्थशास्त्री यानी कि चीफ इकोनॉमिस्ट कौन थी? गीता गोपीनाथ थी।
या आप यूं कह सकते हो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की पहली महिला चीफ इकोनॉमिस्ट थी ये गीता गोपीनाथ। लेकिन अभी कुछ दिन पहले हमने पढ़ा था कि गीता गोपीनाथ अब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की फर्स्ट डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर बन गई हैं। इन्होंने स्थान लिया था जियोफ्रे ओकामोटो का। तो अब आप देखोगे चीफ इकोनॉमिस्ट मुख्य अर्थशास्त्री की जगह वहां पे खाली हो गई है। तो अब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के नए मुख्य अर्थशास्त्री बन गए हैं पियरे ओलिवियर। ये नाम आपको ध्यान रखना है। बाकी लॉरेंस डेस्कोर्स फ्रांस में दुनिया का जो सबसे बड़ा म्यूजियम है लूव्र म्यूजियम, उसकी पहली महिला अध्यक्ष बनी। सुसानो आर्नोल्ड डिज्नी बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष बनी और मैगडेलेना एंडरसन स्वीडन की पहली, पहली महिला प्रधानमंत्री बनी। देखो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड होता है ना, इसकी स्थापना होती है 1945 में, वॉशिंगटन डीसी में हेडक्वार्टर है और टोटल मेंबर कंट्रीज हैं 190। 190वां देश बना था एंडोरा और इसकी मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। याद रखना ये भी। बढ़ते आगे। अच्छा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि इसरो के नए चीफ अब कौन होंगे? तो आंसर होगा एस सोमनाथ। तो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के डायरेक्टर के रूप में काम कर रहे रॉकेट वैज्ञानिक एस सोमनाथ अब ये इसरो के नए प्रमुख होंगे। किसका स्थान लेंगे? के शिवान का स्थान लेंगे। इन्हें तीन साल के लिए नियुक्त किया गया है, तो इनका नाम याद रखना है। और बात इसरो की है, इसरो मतलब होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना होती है 1969 में। और इसका मोटो क्या है? Space technology is in service of humankind. बाकी जी अशोक कुमार राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के डायरेक्टर जनरल बने। अलका मित्तल ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष बनी और वी एस पठानिया यानी कि Virendra Singh Pathania Indian coast guard के चौबीसवें प्रमुख बने। और वी के त्रिपाठी नाम भी न्यूज में था, यानी कि विनय कुमार त्रिपाठी, ये रेलवे बोर्ड के अभी नए चेयरमैन और सीईओ बने थे। और इन्हीं के नाम से आप याद रख सकते हो केवीआईसी के अध्यक्ष का नाम, उनका नाम क्या है? विनय कुमार सक्सेना है। ध्यान रखना, ये बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए? अली खान इस्माइलोव। कजाकिस्तान जिसकी कैपिटल नूर सुल्तान है, करेंसी है कजाकिस्तानी तेंगे। बाकी पेट्र फियाला चेक रिपब्लिक के प्रधानमंत्री बने थे। डैम सेंड्रा मैसन का नाम तो याद रखना इंपॉर्टेंट है, बारबाडोस की पहली प्रेसिडेंट बनी है। ओलाफ स्कूल्स जर्मनी के नए चांसलर बन गए एंजेला मर्केल की जगह। बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी एसबीआई ने मुफ्त ऑनलाइन आईएमपीएस लेन देन की सीमा को दो लाख रुपए से बढ़ाकर कितना कर दिया? तो आंसर होगा पांच लाख रुपए। आईएमपीएस मतलब इमीडिएट पेमेंट सर्विस, यानी कि तत्काल भुगतान सेवा।
तो ये एक ऐसा बैंकिंग पेमेंट सर्विस है जिसको इस्तेमाल करके आप रियल टाइम में पैसे को एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में भेज सकते हो, मतलब हाथों हाथ पैसे चले जाएंगे। वैसे आपने एनईएफटी और आरटीजीएस के बारे में भी सुना होगा, उसे भी हम इस्तेमाल करते हैं पैसा भेजने में एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में, पर उसमें थोड़ा सा समय लग जाता है। पर आईएमपीएस के माध्यम से पैसा तुरंत ट्रांसफर हो जाता है, इधर आपने भेजा उधर पैसा चला गया, आपको इंतजार नहीं करना पड़ता। अच्छा, मैंने दो नई टर्म बोली अभी, एनईएफटी और आरटीजीएस, इनकी फुल फॉर्म आप याद रखा करो। इस तरह की जो फुल फॉर्म आती है ना, खास तौर पे बैंक के एग्जाम, रेलवे वगैरह में, ग्रुप डी वगैरह में ये इंपॉर्टेंट होती है। जैसे कि आईएमपीएस की मैंने आपको बताया, इमीडिएट पेमेंट सर्विस। एनईएफटी की क्या होगी, national electronic fund transfer. RTGS की क्या होगी, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। तो अभी हुआ क्या, एसबीआई ने अपने ग्राहकों को डिजिटल बैंकिंग अपनाने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए मुफ्त आईएमपीएस ऑनलाइन लेन देन की सीमा को दो लाख रुपए से बढ़ाकर पांच लाख करने का फैसला किया है। मतलब पांच लाख रुपए तक के आईएमपीएस लेन देन पर कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। आईएमपीएस की शुरुआत सबसे पहले NPCI, national payment corporation of India ने की थी सन 2010 में। देखो एसबीआई की बात है, एसबीआई की स्थापना होती है एक जुलाई 1955 में, हेडक्वार्टर मिलेगा मुंबई में। चेयरमैन कौन है? दिनेश कुमार खारा। और इसके पूर्व अध्यक्ष का नाम क्या था? रजनीश कुमार। और उन्होंने भी एक बुक भी लिखी थी, वो भी current affairs का ही क्वेश्चन है। बुक का नाम क्या है? चलिए ये प्रश्न मेरा आपसे रहेगा, बुक का नाम क्या है बताइए। हम बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए अभी बैंक ऑफ बड़ौदा की ब्रांड एंडोर्सर कौन बन गई हैं? तो आंसर होगा शेफाली वर्मा। तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने क्रिकेटर शेफाली वर्मा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। शेफाली वर्मा। अच्छा, शेफाली वर्मा के नाम से आपको क्या याद आता है? सभी फॉर्मेट में डेब्यू करने वाली सबसे युवा भारतीय खिलाड़ी बनी थी ये। अच्छा, अभी स्मृति मंधाना से आपको याद आएगा, बिग बैश लीग में शतक लगाने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी ये। उसके अलावा पिंक बॉल क्रिकेट में टेस्ट शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला भी बनी थी ये। और अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट में दस हजार रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी थी? मिताली राज बनी थी। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। बताइए अभी किस बैंक ने UiPath automation excellence award 2021 को जीता? South Indian bank. तो अभी साउथ इंडियन बैंक ने क्राइसिस फॉर बिजनेस कॉन्टिन्यूटी के तहत सर्वश्रेष्ठ ऑटोमेशन के लिए UiPath automation excellence award 2021 को जीता। तो ये जो पुरस्कार है ये बैंक को रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन क्षमताओं के असाधारण उपयोग के लिए दिया गया है। UiPath automation excellence award का उद्देश्य है ऑटोमेशन के बदलाव करने वालों को पहचानना। बाकी IndusInd bank green fixed deposit इसने शुरू किया। एक्सिस बैंक तो देश में पॉइंट ऑफ सेल मशीन स्थापित करने वाला दूसरा सबसे बड़ा बैंक बना था एक्सिस बैंक।
एचडीएफसी बैंक की बात करें तो मोस्ट इनोवेटिव बेस्ट प्रैक्टिस 2021 के लिए कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री का अवार्ड जीता था। साउथ इंडियन बैंक का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको त्रिशूर केरल में। एमडीसीओ है मुरली रामकृष्णन। टैगलाइन होती है एक्सपीरियंस नेक्स्ट जनरेशन बैंक। बढ़ते हैं आगे। तो बताइए अभी किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने हैशटैग बहाने छोड़ो टैक्स बचाओ अभियान को शुरू किया? एसबीआई जनरल इंश्योरेंस ने। तो अभी एसबीआई जनरल इंश्योरेंस ने टैक्स बचाने और स्वास्थ्य बीमा खरीदने की आवश्यकता के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हैशटैग बहाने छोड़ो टैक्स बचाओ नाम से एक अभियान को शुरू किया है, जिसका उद्देश्य साफ है लोगों को जागरूक करना कि कैसे स्वास्थ्य बीमा खरीदने से आपको टैक्स बचाने में मदद मिलेगी। एसबीआई जनरल इंश्योरेंस जिसकी स्थापना होती है 24 फरवरी 2009, मुंबई में हेडक्वार्टर है, एमडीसीओ प्रकाश चंद्र कांडपाल है और इसका टैगलाइन होता है सुरक्षा और भरोसा दोनों। बाकी इफ्को टोक्यो जनरल इंश्योरेंस के अभी एमडीसीओ बने थे H O Suri. Bajaj Allianz general insurance ने अभी hashtag care for hockey campaign को शुरू किया था। एलआईसी ने अभी दो एप्लीकेशन को लॉन्च किया था, एक है आनंद एप्लीकेशन जो कि एजेंटों के लिए है और डेवलपमेंट ऑफिसर्स के लिए प्रगति नाम की एप्लीकेशन है, याद रखना ये। बढ़ते आते आगे। चलो बताओ एलआईसी डीजी जोन का उद्घाटन कहां पे किया गया? आंसर होगा मुंबई में। तो अभी एलआईसी ने अपने ग्राहकों के लिए अपनी बिक्री और सेवाओं को बढ़ाने के लिए मुंबई के बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में एलआईसी डीजी जोन का उद्घाटन किया। तो निगम डीजी जोन परिसर में स्थापित कियोस्क के माध्यम से अपने उत्पादों और सेवाओं के संबंध में जानकारी प्रदान करेगा और यहाँ से ग्राहक डीजी जोन में अपनी ऑनलाइन पॉलिसी भी खरीद सकते हैं, साथ में प्रीमियम का भुगतान भी कर सकते हैं और भी अन्य सेवाओं का लाभ उठा सकते हैं। बाकी एलआईसी की बात करोगे, मुंबई में हेडक्वार्टर है, अध्यक्ष है एम आर कुमार। अभी इसी ने आरोग्य रक्षक स्वास्थ्य बीमा योजना को शुरू किया था। बाकी मैंने आपको बता ही दिया एलआईसी ने अभी प्रगति एप्लीकेशन को लॉन्च किया था और आनंद मोबाइल एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया था। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए अभी आरबीआई ने वित्तीय परिदृश्य पर ध्यान केंद्रित करने के लिए किस विभाग की स्थापना की? तो आंसर होगा फिनटेक विभाग। तो अभी आरबीआई ने भारत में गतिशील रूप से बदलते वित्तीय परिदृश्य के साथ तालमेल रखते हुए फिनटेक क्षेत्र में और नवाचार पर ध्यान केंद्रित करने के लिए एक फिनटेक विभाग की स्थापना की है। फिनटेक मतलब हो गया, इसको तोड़ोगे तो क्या बन जाएगा, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी की बात हो रही है। तो क्यों की गई इसकी स्थापना? तो बदलते वित्तीय परिवेश में वित्तीय समावेशन यानी कि फाइनेंशियल इंक्लूजन को बढ़ाने के लिए फिनटेक विभाग की स्थापना की है। फाइनेंशियल इंक्लूजन मतलब क्या हो गया, देश के हर व्यक्ति को बैंकिंग सेक्टर से जोड़ना, ये सीधा सा इसका मतलब होता है। देखो आरबीआई की स्थापना कब होती है? 1 अप्रैल 1935 में। हेडक्वार्टर मिलेगा मुंबई में। वर्तमान में इसके गवर्नर है शक्तिकांत दास जो कि 25वें नंबर के हैं। पहले ब्रिटिश गवर्नर थे ऑसबॉर्न स्मिथ, पहले इंडियन गवर्नर थे सी डी देशमुख। तो ये आप ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
तो इस प्रश्न में आपको बताना है कि अभी हाल ही में ममता बियॉन्ड 2021 नाम की जो बुक है इसको किसने लिखा है? तो आंसर होगा जयंत घोषाल ने। तो ये जो बुक है ममता बियॉन्ड, ये किन के ऊपर लिखी गई है? ये पश्चिम बंगाल के जो मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, उनके ऊपर लिखी गई है और इसको लिखा है जयंत घोषाल ने और अरुणव सिंह ने इसको अनुवादित किया है। बाकी Sanju Verma the Modi gambit decoding Modi 2.0 नाम की बुक को लिखा। Rekha Chaudhary India's ancient legacy of wellness नाम की बुक को लिखा और यारलागड्डा लक्ष्मी प्रसाद गांधी टोपी गवर्नर नाम की बुक को लिखा इन्होंने। अच्छा बताइए, अभी गांधी के हत्यारे the making of Nathuram Godse and his idea of India नाम की बुक को लिखा धीरेन्द्र झा ने। तो दिल्ली के पत्रकार हैं ये धीरेन्द्र झा, इन्होंने ये बुक लिखी है जिसका नाम है गांधी के हत्यारे the making of Nathuram Godse and his idea of India. अच्छा, धवल कुलकर्णी ने भी कौन सी बुक लिखी थी? Nathuram Godse the true story of Gandhi's assassination. Jaitirth Rao economist Gandhi नाम की बुक लिखी और यारलागड्डा लक्ष्मी ने गांधी टोपी गवर्नर नाम की बुक लिखी। याद रखना, ये बढ़ते हैं आगे। अब आपको बताना है रतन टाटा जी की जीवनी है Ratan and Tata the authorised biography, इसको किसने लिखा है? डॉक्टर थॉमस मैथ्यू ने। तो टाटा सन्स एमिरेट के चेयरमैन, उद्योगपति और परोपकारी रतन टाटा जी की जीवनी आ रही है। इस साल नवंबर तक ये आ जाएगी, जिसका नाम है Ratan and Tata the authorised biography और इसे किसने लिखा है? डॉक्टर थॉमस मैथ्यू ने। तो ये इतना सा आपको याद रखना है। अच्छा, कुछ और इंपॉर्टेंट बायोग्राफीज के बारे में आपको बताता हूँ जो अभी न्यूज में रही थी। जैसे कि अंबुजा सीमेंट के जो संस्थापक है नरोत्तम सेखसरिया, उनकी जो बायोग्राफी है उसका नाम है the Ambuja story. United Nation के पूर्व सेक्रेटरी जनरल है बान की मून, उनकी बायोग्राफी का नाम है resolved uniting nation in a divided world. Suresh Raina की है believe what life and cricket taught me. Sonu Sood की है I am no Messiah. Neena Gupta जो कि एक्ट्रेस हैं उनकी है सच कहूं तो। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं एन के सिंह, उनकी है portraits of power. Vishwanath Anand Bharat के पहले ग्रैंड मास्टर, उनकी बायोग्राफी है माइंड मास्टर। और दलाई लामा की है his holiness the fourteenth Dalai Lama an illustrated biography और उसको लिखा है तेनजिंग गेत्सो ने। अब एक बुक का नाम आप मुझे बताओ, ममता बियॉन्ड 2021, इसको हमने पढ़ा था। ये बुक को किसने लिखा है? ममता बनर्जी के ऊपर है ये, बताओ कमेंट बॉक्स में टाइप करके। हम बढ़ते हैं आगे। ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि अभी indomitable a working women's notes on life work and leadership, ये किसकी आत्मकथा है? अरुंधति भट्टाचार्य। एसबीआई की पूर्व महिला अध्यक्ष थी ये और अभी इनकी बायोग्राफी आई है जिसका नाम है indomitable a working women's notes on life work and leadership. तो इनका नाम ध्यान रखना है आपको। बढ़ते आगे।
चलिए बताइए, अभी हाल ही में तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में किस राज्य को प्रथम पुरस्कार मिला? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। तो अभी तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 की घोषणा की गई, जिसमें सर्वश्रेष्ठ राज्य श्रेणी में उत्तर प्रदेश को प्रथम पुरस्कार मिला। सेकंड पे रहा राजस्थान और तीसरे नंबर पे तमिलनाडु है। तो यह है तीसरा राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में जो आया। अगर बात करें पहला राष्ट्रीय जल पुरस्कार की तो वो 2018 में आया था। कौन जारी करता है? जल शक्ति मंत्रालय इसको जारी करता है, जिसके मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत हैं, जिनका निर्वाचन क्षेत्र कॉन्स्टिट्यूएंसी है राजस्थान का जोधपुर। अब मेरा प्रश्न आप लोगों से बनेगा एक कि अभी जल शक्ति मंत्रालय में सेक्रेटरी सचिव कौन बनी है, और उनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बताया भी अच्छी तरह से, अब बताओ आप। अच्छा, जल हमारे जीवन के लिए जल बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछूंगा। बताओ पहले तो विश्व जल दिवस, वर्ल्ड वाटर डे कब मनाते हैं? 22 मार्च को। वाटर मैन ऑफ इंडिया किन्हें कहा जाता है? राजेंद्र सिंह को। हर घर जल वाला पहला राज्य कौन सा बना था? गोवा बना था। केंद्र सरकार का हर घर जल का लक्ष्य कब तक का है? 2022 तक का। चौबीसों घंटे सातों दिन नल से स्वच्छ जल देने वाला पहला शहर कौन सा बना? उड़ीसा का पुरी बना। तो ये सारे पॉइंट ध्यान रखना आप, पढ़ते हैं आगे। तो बताइए अभी हाल ही में जारी टॉप 10 वैश्विक हवाई अड्डों की सूची में शामिल होने वाला एकमात्र हवाई अड्डा कौन सा है? और ये बात हो रही है 2021 में जो फ्लाइटें ऑन टाइम रही हैं। तो अभी एविएशन एनालिटिक्स फर्म है सीरियम, उसने दुनिया के टॉप 10 ऐसे हवाई अड्डों की सूची तैयार की है, ऐसी लिस्ट तैयार की है जहां साल 2021 में जो फ्लाइट्स हैं वो ऑन टाइम रही हैं, और उसमें भारत से एकमात्र हवाई अड्डा भी है। कौन सा? चेन्नई एयरपोर्ट, जो कि इस लिस्ट में 8वें स्थान पर है। इस लिस्ट में टॉप पर कौन है? यूएसए का मियामी एयरपोर्ट है। और हमारे नागरिक व उड्डयन मंत्री कौन है? ज्योतिरादित्य सिंधिया। अच्छा बताइए अभी किसे आईसीएमआर राष्ट्रीय पुरस्कार, जिसे कहेंगे डॉक्टर सुभाष मुखर्जी पुरस्कार के लिए चुना गया किसको? तो आंसर होगा सतीश अडिगा को। तो Manipal academy of higher education के तहत कस्तूरबा मेडिकल कॉलेज में क्लिनिकल एम्ब्रियोलॉजी डिपार्टमेंट के प्रोफेसर हैं ये डॉक्टर सतीश अडिगा, और इन्हीं को आईसीएमआर यानी कि Indian council of medical research ने राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना है। तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के क्षेत्र में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए उन्हें आईसीएमआर से डॉक्टर सुभाष मुखर्जी पुरस्कार मिलेगा। उन्होंने क्लिनिकल आईवीएफ और फर्टिलिटी रिसर्च दोनों में महत्वपूर्ण योगदान दिया, इसीलिए मिलेगा इनको ये सम्मान। तो इनका नाम याद रखना सतीश अडिगा है। कौन सा पुरस्कार मिलेगा? डॉक्टर सुभाष मुखर्जी पुरस्कार। कौन देगा? Indian council of medical research. ये तीन पॉइंट ध्यान रखो। बाकी जेसी चौधरी ये भी इंपॉर्टेंट नाम है, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, क्योंकि इन्होंने न्यूमेरोलॉजी यानी कि अंक ज्योतिषी में पहली बार यानी कि पहला गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड हासिल किया है। और जिशान लतीफ़ फोटो पत्रकारिता में रामनाथ गोयनका पुरस्कार मिला। Viral Desai global environment and climate action citizen award 2021 मिला इन्हें। बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए, अभी किसे बारहवें भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा हर्षाली मल्होत्रा को। तो आपको याद होगा 2015 में एक फिल्म आई थी बजरंगी भाईजान, तो उसमें एक नन्ही सी बच्ची थी, उनका नाम था हर्षाली मल्होत्रा। तो अभी उन्हीं को बारहवें भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। तो फिल्म में उनके सराहनीय प्रदर्शन और भारतीय सिनेमा के क्षेत्र में योगदान के लिए उन्हें महाराष्ट्र के जो राज्यपाल हैं, गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी, उन्होंने ये पुरस्कार दिया है। तो नाम याद रखना। बाकी सतीश अडिगा, आईसीएमआर ने डॉक्टर सुभाष मुखर्जी पुरस्कार दिया था। जेसी चौधरी, हमने पढ़ा था अंक ज्योतिष यानी कि न्यूमरोलॉजी में पहला गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड जीता इन्होंने। और हरनाज संधू सत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब इन्होंने जीता था। बढ़ते हैं आगे। तो इस प्रश्न में आपको बताना है उत्तर प्रदेश सरकार ने मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम किसके नाम पर रखने की घोषणा की? तो आंसर होगा जनरल बिपिन रावत। तो अभी उत्तर प्रदेश की सरकार ने भारत के पहले सीडीएस यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ रहे जनरल बिपिन रावत के नाम पर मैनपुरी में जो सैनिक स्कूल है ना उसका नाम रखने की घोषणा की है। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि उत्तर प्रदेश के मेरठ में जो राज्य की पहली खेल यूनिवर्सिटी खोली जाएगी उसका नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? मेजर ध्यानचंद के नाम पे। और मेरठ में ही देश का पहला जानवरों का युद्ध स्मारक भी बनेगा। बताओ उत्तर प्रदेश सरकार ने सहारनपुर स्टेट यूनिवर्सिटी का नाम बदलकर किसके नाम पर रख दिया? मां शाकंभरी के नाम पे। और उत्तर प्रदेश का पहला आयुष विश्वविद्यालय कहां पे खुलेगा? गोरखपुर में। तो यह भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। अच्छा फिर बताइए गुजरात के केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? एकता नगर रेलवे स्टेशन। तो अभी गुजरात के नर्मदा जिले में जो केवड़िया रेलवे स्टेशन है उसका नाम बदलकर एकता नगर रेलवे स्टेशन कर दिया गया। अच्छा कुछ और पॉइंट्स मैं आपको बताता हूं, देखो लिंक करके। एक तो प्रश्न ये बन जाएगा यहाँ पे कि भारत की पहली इलेक्ट्रिक सिटी कौन सी है? केवड़िया गुजरात। और यहीं पे नर्मदा नदी के किनारे साधु बेट द्वीप पर दुनिया की सबसे ऊंची स्टेच्यू बनाई गई थी, जिसको आप कहते हो स्टेच्यू ऑफ यूनिटी, जो कि किसकी है? सरदार वल्लभ भाई पटेल की। सबसे ऊंची है तो ऊंचाई कितनी है? 182 मीटर। और इसके वास्तुकार का नाम भी याद रखो, राम वी सुतार। ये तो है स्टेच्यू ऑफ यूनिटी, लेकिन एग्जाम में प्रश्न बनता है स्टेच्यू ऑफ पीस ये कहां पर है? राजस्थान के पाली जिले में है। यह आचार्य विजय वल्लभ की एक इक्यावन इंच की अष्ट धातु से बनी स्टैचू है। ये जमीन से 27 फीट ऊंचाई पर है। कुछ और नाम मैं आपको याद दिलाऊं तो आपको याद होगा मध्य प्रदेश में जो हबीबगंज रेलवे स्टेशन है उसका नाम बदलकर रानी कमलापति रेलवे स्टेशन कर दिया। मध्य प्रदेश के पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम तात्या मामा रेलवे स्टेशन कर दिया गया। मध्य प्रदेश में भोपाल मेट्रो का नाम भोज मेट्रो कर दिया गया। राजस्थान के जोधपुर में मियाँ का बाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम महेश नगर रेलवे स्टेशन कर दिया और मंडुआडीह रेलवे स्टेशन का नाम बनारस रेलवे स्टेशन कर दिया गया। हावड़ा कालका मेल ट्रेन का नाम नेताजी एक्सप्रेस कर दिया गया। कर्नाटक का जो हुबली रेलवे स्टेशन है उसका नाम श्री सिद्ध रुदा स्वामी जी के नाम पे कर दिया गया। और पंजाब में जो मोहाली इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम है उसका नाम बलबीर सिंह सीनियर के नाम पे कर दिया गया। अयोध्या हवाई अड्डे का नाम मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा कर दिया गया। हरियाणा में जो हिसार हवाई अड्डा है उसका नाम महाराजा अग्रसेन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कर दिया गया। लोकसभा व राज्यसभा टीवी को मर्ज कर दिया और उसका नाम संसद टीवी कर दिया। मिड डे मील योजना का नाम प्रधानमंत्री पोषण योजना कर दिया। तो ये कुछ पॉइंट्स मैंने आपको बताया, इनको ध्यान रखना। बढ़ते आगे। बताइए अभी भारत के तिहत्तरवें सेवेंटी थर्ड नंबर के शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बन गए? तो आंसर होगा भरत सुब्रमण्यम। चेन्नई के चेस प्लेयर हैं ये भरत सुब्रमण्यम, जो अभी भारत के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। अच्छा, यहीं से रिलेट करके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको बताता हूं। पहला तो ये याद रखो कि हमारे पहले ग्रैंड मास्टर कौन थे? पुरुषों में थे विश्वनाथ आनंद, और उनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम है माइंड मास्टर। इन्होंने ही 1991-92 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जीता था। वैसे इसका नाम बदल करके अभी मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। इसमें जो पुरस्कार राशि दी जाती है वो भी बढ़ा करके 25 लाख रुपए कर दी गई, पहले 7.5 लाख रुपए थी। और पहली महिला ग्रैंड मास्टर कौन थी? वो थी एस विजयलक्ष्मी। और भारत की अभी 21वीं महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी थी? ये current affairs का क्वेश्चन है। तो आंसर होगा दिव्या देशमुख। और पूछे विश्व के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर कौन है? तो आंसर आंसर होगा अभिमन्यु मिश्रा। भारत के सबसे युवा हैं डी गुकेश, जो कि दुनिया के तीसरे सबसे युवा ग्रैंड मास्टर है। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बताता हूं, current affairs का क्वेश्चन है ये, आपको आना चाहिए वैसे। भारत में पहली बार चेस एकेडमी कहां पे खुलेगी? तो इसका आंसर क्या होगा? उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर में। और वर्ल्ड वाइड चेस को रेगुलेट करने वाली बॉडी है फिडे। फिडे का हेडक्वार्टर कहां पर है? लोज़ेन, स्विट्जरलैंड में। और एक स्टैटिक क्वेश्चंस भी अक्सर एग्जाम में रिपीट होता है कि जो आपका चेस बोर्ड हो गया, इसमें भी दो तरह के प्रश्न होते हैं। देखो, टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर्स अगर आपसे पूछे इन चेस बोर्ड, तो आंसर होगा 204।
और ये जो बॉक्स है, ये आपसे पूछे कि टोटल बॉक्स कितने हैं, तो ये होते हैं 64, एट इंटू एट सिक्सटी फोर। तो ये ध्यान रखना। और अभी आगे प्रश्न में आपको ये भी बताऊंगा कि वर्ल्ड रैपिड चेस चैंपियनशिप 2021 का खिताब किसने जीता है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन अगर डेली current affairs आप लोग देखते होंगे और अगर आपको आंसर याद है तो कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए। और जब आप कमेंट बॉक्स में आंसर कर दोगे, ये कोई मामूली बात नहीं है। इससे बताऊं क्या पता लगेगा कि किसी भी चीज को अगर आप एक बार पढ़ लेते हो तो आपके माइंड में कितने समय तक वो चीज रिटेन रहती है। और अगर आपको वो चीज याद नहीं है तो इससे ये बात पता लगेगी कि आपको उसे और रिवाइज करने की जरूरत है। मतलब आप इनकी Quiz सॉल्व करो, इनके ऑडियो में बनाता हूं वो ऑडियो आप सुनो, जिस भी तरह से आप जितनी भी बार चीजों को रिवाइज कर सकते हो उतनी मेहनत आपको करने की जरूरत है। अभी हम बढ़ते हैं आगे। अब आपको बताना है पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो 2022 में होंगे ये कहां पे होंगे? मध्य प्रदेश में होंगे, ये मध्य प्रदेश के भोपाल में। और अगर मैं आपको पूछूं चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहां पे होगा, तो वैसे तो ये भी 2022 में ही होगा। एक्चुअली में ये होने वाला था 2021 नवंबर में, लेकिन कोविड के कारण उसे पोस्टपोन कर दिया और बोला कि फरवरी 2022 में इसको कराया जाएगा पंचकुला हरियाणा में। और पांचवे ये भी 2022 में होंगे। मैं आपको सारे बता देता हूं एक बार, कंफ्यूजन नहीं रहेगा। जो पहला हुआ था 2018 में वो दिल्ली में हुआ था, दूसरा हुआ था 2019 में वो पुणे महाराष्ट्र में हुआ था, तीसरा जो हुआ था वो 2020 में हुआ असम के गुवाहाटी में, चौथा जो होना तो था 2021 में लेकिन हुआ 2022 में, कहां पे? पंचकुला हरियाणा में। पांचवा ये 2022 में होना है भोपाल मध्य प्रदेश में। और पूछे कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का दूसरा संस्करण कहां पे होना, तो कर्नाटक में। और खेलो इंडिया विंटर गेम्स का जो पहला संस्करण हुआ था जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में, इसमें टॉप पर रहा था जम्मू कश्मीर। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। बताइए हाल ही में लीजेंड्स लीग क्रिकेट ने किसे ऑल वुमेन मैच आधिकारिक टीम का एम्बेसडर नामित किया? तो आंसर होगा झूलन गोस्वामी को। तो लीजेंड्स लीग क्रिकेट ने झूलन गोस्वामी को एलएलसी की महिला अधिकारिता पहल को बढ़ावा देने और क्रिकेट में महिलाओं की भागीदारी को बढ़ाने के लिए अपनी ऑल वुमेन मैच आधिकारिक टीम में एक राजदूत के रूप में नियुक्त किया है। ये जो लेजेंड्स लीग क्रिकेट है ये रिटायर्ड क्रिकेटरों के लिए पेशेवर क्रिकेट लीग है। बाकी शेफाली वर्मा अभी बैंक ऑफ बड़ौदा के ब्रांड एंडोर्सर ये चुनी गई थी और सभी फॉर्मेट में डेब्यू करने वाली सबसे युवा भारतीय खिलाड़ी हैं ये। बाकी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 10,000 रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बनी थी मिताली राज और पिंक बॉल क्रिकेट में टेस्ट शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी स्मृति मंधाना। ध्यान रखना ये। बढ़ते आगे। अब बताना है किस टेनिस प्लेयर ने 2022 के एडिलेड इंटरनेशनल वन टूर्नामेंट को जीत लिया, तो आंसर होगा गैल मॉनफिल्स। तो फ्रांस के टेनिस प्लेयर हैं ये गैल मॉनफिल्स, जिन्होंने 2022 के एडिलेड इंटरनेशनल वन का मेंस सिंगल का टाइटल जीत लिया है। इन्होंने रशिया के कारेन खचानोव को हरा करके अपने करियर का 11वां खिताब जीता है। जबकि वुमेन सिंगल टाइटल में बात करेंगे तो इसमें विजेता रही है ऑस्ट्रेलिया की एशले बार्टी। और इन्होंने किसको हराया? कजाकिस्तान की एलिना रिबाकिना को हरा करके अपना दूसरा एडिलेड अंतरराष्ट्रीय खिताब जीत लिया। और मेंस डबल का टाइटल जीता है रोहन बोपन्ना और राजकुमार रामनाथन ने। तो ये भी आप ध्यान रखना। बढ़ते आगे। अगला प्रश्न है, अभी किसने 2022 के मेलबर्न समरसेट टेनिस टूर्नामेंट को जीत लिया? तो आंसर होगा राफेल नडाल ने। स्पेन के टेनिस प्लेयर हैं ये राफेल नडाल। और अभी इन्होंने 2020 के मेलबर्न समरसेट वन में मेन सिंगल का टाइटल जीत लिया। और वुमेन सिंगल का टाइटल किसने जीता? सिमोना हालेप ने। ये रोम की टेनिस प्लेयर है। अच्छा, टेनिस की बात है तो आप जानते हो साल में टेनिस के चार ग्रैंड स्लैम होते हैं। कौन कौन से? Australian Open, French Open, Wimbledon Open और यूएस ओपन। एक तो मैं आपको बताता हूं 2021 में मेन सिंगल का टाइटल और वुमेन सिंगल का टाइटल किसने जीता, और यहां से स्टैटिक प्रश्न क्या बनता है कि कौन सा ग्रैंड स्लैम किस कोर्ट पे खेला जाता है। तो पहले तो देख लो, जो ऑस्ट्रेलियन ओपन हो गया और जो यूएस ओपन हो गया, ये दोनों हार्ड कोर्ट पे होते हैं। फ्रेंच ओपन क्ले कोर्ट पे होता है और विंबलडन ओपन होता है ग्रास कोर्ट पे। अब मेन सिंगल टाइटल की बात करते हैं। बड़ा सिंपल है 2021 का, तो जो ऑस्ट्रेलियन ओपन है और जो फ्रेंच ओपन है और जो विंबलडन ओपन है, इन तीनों को जीता है नोवाक जोकोविच ने, ये सर्बिया के टेनिस प्लेयर है। और यूएस ओपन इसको जीता है डेनियल मेदवेदेव ने, ये रशिया के टेनिस प्लेयर है। वुमेन सिंगल में बात करेंगे, ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता था नाओमी ओसाका ने, ये जापान की है। फ्रेंच ओपन जीता बारबोरा क्राजिकोवा ने, ये चेक रिपब्लिक की है। विंबलडन ओपन जीता है ऑस्ट्रेलिया की एशले बार्टी ने और यूएस ओपन जीता एम्मा रादुकानु ने, जो कि ब्रिटेन की टेनिस प्लेयर है। ध्यान रखना ये। बढ़ते आगे। अब आपको बताना है विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2021 का खिताब किसने जीता। देखो आ गया प्रश्न, तो इसका आंसर होगा नोदिरबेक अब्दुसत्तोरोव ने। तो नोदिरबेक अब्दुसत्तोरोव ये उज्बेकिस्तान के टेनिस प्लेयर हैं जिन्होंने वर्ल्ड रैपिड चेस चैंपियनशिप 2021 को जीत लिया है। और इस तरह से उन्होंने वर्तमान में जो विश्व नंबर वन प्लेयर हैं मैग्नस कार्लसन, उनको पीछे छोड़ दिया। मैग्नस कार्लसन ये नॉर्वे के टेनिस प्लेयर हैं, इन्होंने 2020 के फिडे चैंपियनशिप को जीता था। तो ये नाम भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। तो बताइए आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सर कौन बन गया? तो आंसर होगा टाटा ग्रुप। तो भैया आईपीएल को अपना नया टाइटल स्पॉन्सर मिल गया है और ये किसकी जगह लेगा? तो चाइनीज मोबाइल कंपनी है वीवो, उसकी ये जगह लेगा। तो 2023 से आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सर होगा टाटा ग्रुप, ये आपको याद रखना है। और अगर मैं आपसे पूछूं प्रश्न, बताओ अभी रतन टाटा जी को किस राज्य का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला था? तो आंसर होगा असम का, और उस सम्मान का नाम है असम वैभव।
और अगर पूछा जाए सदी के शीर्ष परोपकारी लोगों की पहली सूची आई थी, उसमें टॉप पे कौन रहे थे? जमशेदजी टाटा। और रतन टाटा जी की जीवनी आ रही है, बायोग्राफी आ रही है। चलो ये प्रश्न मेरा आप ही से रहेगा, उनकी बायोग्राफी का नाम क्या है और उसको किसने लिखा है? जब तक हम बात आईपीएल की कर लेते हैं, 2022 में आईपीएल होंगे कहाँ पे? भारत में। और इस बार 10 टीमें खेलेंगी, दो नई टीमें आई हैं, लखनऊ टीम और अहमदाबाद टीम। 2021 के आईपीएल की बात करेंगे तो फाइनल उसका यूनाइटेड अरब अमीरात में हुआ था, उसको जीता था चेन्नई सुपर किंग ने कोलकाता नाइट राइडर को हरा करके। Play of the player of the tournament रहे थे हर्षल पटेल, जो कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के हैं। दो तरह की कैप मिलती है, एक तो पर्पल कैप और एक ऑरेंज कैप। पर्पल कैप मिलती है जो सबसे ज्यादा विकेट लेते हैं, वो मिली है हर्षल पटेल को, और जो ऑरेंज कैप है वो जो सबसे ज्यादा रन लेते हैं उनको मिलती है, वो मिली ऋतुराज गायकवाड़ को, जो कि चेन्नई सुपर किंग के हैं। तो इतना सब आप याद रखना। बढ़ते आगे। अब बताइए किसने दिसंबर के लिए ICC men's player of the month का पुरस्कार जीत लिया? तो आंसर होगा एजाज पटेल ने। तो भारत में जन्मे न्यूजीलैंड के क्रिकेट प्लेयर हैं एजाज पटेल, और इनको अभी दिसंबर मंथ के लिए ICC men's player of the month चुना गया है। एजाज पटेल से एक current affairs का प्रश्न आपको और याद दिलाता हूं। हमने पढ़ा था एक पारी में 10 विकेट लेने वाले अभी तीसरे गेंदबाज कौन बने थे, तो वो यही है एजाज पटेल। अच्छा, ये न्यूजीलैंड से है ना, तो आपको याद आएगा आईसीसी टेस्ट क्रिकेट चैंपियनशिप पहली बार हुई थी, उसको जीता किसने था? न्यूजीलैंड ने, भारत को हरा के। और अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो हुए थे ओमान और यूनाइटेड अरब अमीरात में हुए थे 2021 में, उसको जीता था ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को हरा करके। और टी ट्वेंटी में सबसे तेज शतक लगाने वाली महिला खिलाड़ी कौन बनी थी? सोफी डिवाइन, ये भी न्यूजीलैंड की है। अब यहां पे मैं आपको बता दूं एक जानकारी, आपके फायदे की बात है। जनवरी से लेकर दिसंबर तक 2021 में बात कर रहे हैं, जनवरी से लेकर दिसंबर तक जितने भी ICC player of the month चुने गए, चाहे पुरुषों में चाहे महिलाओं में, उसकी Quiz बना करके मैंने अपलोड कर दिया आपके crack exam एप्लीकेशन पे। तो वहां पे जब स्पोर्ट्स वाले सेक्शन में आप जाओगे तो वहां पे आपको सारी Quiz मिल जाएगी। तो जब भी आपके पास मौका मिले उन्हें सॉल्व करते रहो। हर स्टूडेंट को बस एक ही चीज की जरूरत है कि उन्हें जो भी वो चीजें पढ़ रहे हैं, जो भी याद कर रहे हैं, वो चीजें याद रहे कम से कम लास्ट एग्जाम तक। तो उसका एकमात्र तरीका है चीजों को बार बार रिवाइज करते रहो। और Quiz बनाने का, और जो आपका ऑडियो में बनाता हूँ, ऑडियो रिवीजन में, उनका सबसे बड़ा बेनिफिट यही है, उनको आप ऐसे समय पे सुनो या ऐसे समय पे Quiz लगाओ जब आपका कुछ नया चीज पढ़ने का मन नहीं कर रहा हो, या कहीं आप ट्रैवल कर रहे हो, या मेहमान के घर पर हो, या घर पे मेहमान आए हुए हो। वरना खाली समय जब आपका पढ़ने का टाइम है तो उस वक्त तो आप नई नई चीजें पढ़ते रहो या रिवीजन करते रहो। ये मैं आपको ऐसे नहीं बता रहा हूं कि आपको ऐसे ही करना, मैं एक तरीका तरीका बता रहा हूं कि आप किस समय को किस तरह से यूटिलाइज कर सकते हो। वैसे तो जब भी आपका पढ़ने का मन करे वही सबसे अच्छा समय है, चाहे सुबह जल्दी उठ करके या लेट नाइट को। तो Quiz सॉल्व कर लेना, उम्मीद करूंगा आप सभी लोगों ने अभी तक सेशन को लाइक कर दिया होगा और हाँ, इनको सपोर्ट भी जरूर करें अपने दोस्तों के साथ में शेयर करके। अभी हम बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी 11वीं जूनियर राष्ट्रीय पुरुष हॉकी चैंपियनशिप 2021 को किसने जीत लिया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश ने। तो junior national men's hockey championship 2021 जो कि इसका 11वां संस्करण था और इसे अभी उत्तर प्रदेश ने जीत लिया है। किसको हराया? चंडीगढ़ को हराया। अच्छा चलिए बताइए, अभी टोक्यो ओलंपिक 2020 हुए थे जो कि समर ओलंपिक था, कौन सा संस्करण था? बत्तीसवां, 32 नंबर का। उसमें हमारी भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने कौन सा मेडल जीता था? Bronze medal. किसको हरा करके? जर्मनी को हरा करके। और हमारे इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र बत्रा। अभी आपको याद होगा एशियन हॉकी चैंपियनशिप, इसको किसने जीता? साउथ कोरिया ने। इसमें भारत तीसरे स्थान पे था। और भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम कहां पे बन रहा है? उड़ीसा के राउरकेला में, जिसका नाम बिरसा मुंडा के नाम पे रखा गया है। चलिए कुछ फटाफट से current affairs के क्वेश्चंस में आप लोगों से पूछता हूं। अभी कोपा अमेरिका ये जो कप है इसका संबंध फुटबॉल से है, इसको किसने जीता? अर्जेंटीना ने। यूरो कप इसका संबंध भी है फुटबॉल से, इसको किसने जीता? इटली ने। डूरंड कप इसका संबंध भी फुटबॉल से है, इसको जीता एफसी गोवा ने। उबर कप इसका संबंध बैडमिंटन से है, इसको किसने जीता? चाइना ने। और थॉमस कप का संबंध भी है बैडमिंटन से और इसको जीता है इंडोनेशिया ने चाइना को हरा के। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। बढ़ते आगे। बताइए विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 10 जनवरी को। हर साल 10 जनवरी को मनाते हैं वर्ल्ड हिंदी डे के रूप में। हिंदी शब्द की जो उत्पत्ति है वो फारसी शब्द से हुई थी, जिसका मतलब होता है सिंधु नदी की भूमि। और 10 जनवरी को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि 10 जनवरी 1975 1975 में पहला विश्व हिंदी सम्मेलन ये नागपुर महाराष्ट्र में हुआ था। और फिर 2006 में जो उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह जी, उन्होंने 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस के रूप में घोषित किया था। बाकी एक राष्ट्रीय हिंदी दिवस भी होता है, नेशनल हिंदी डे, वो होता है 14 सितंबर को। अच्छा, क्या आप मुझे बता सकते हो विश्व हिंदी सचिवालय की स्थापना कहां पे की गई? तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। आंसर होगा मॉरिशस। मॉरिशस की कैपिटल है पोर्ट लुइस। बढ़ते आगे। तो बताइए अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस दिन को वीर बाल दिवस के रूप में घोषित किया? तो आंसर होगा 26 दिसंबर को। मतलब अब से हर साल 26 दिसंबर को हम वीर बाल दिवस के रूप में मनाएंगे। और 26 दिसंबर को ही क्यों? क्योंकि सिखों के जो 10वें गुरु थे, कौन? गुरु गोविंद सिंह जी। तो उनके दो पुत्र साहिबजादा जोरावर सिंह और साहिबजादा फतेह सिंह जी, इनको 26 दिसंबर 1704 में मुगलों के द्वारा दीवार में जिंदा चुनवा दिया गया था। इसीलिए 26 दिसंबर को हम मनाएंगे अब से वीर बाल दिवस के रूप में। वैसे आप जानते हो हम बाल दिवस तो मनाते ही हैं, चिल्ड्रंस डे कब? 14 नवंबर को। और वर्ल्ड चिल्ड्रन डे कब मनाते हैं? 20 नवंबर को। अब से हम 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस भी मनाएंगे, तो ये भी याद रखना। और वैसे 26 दिसंबर के बाद क्या आता है? 27 दिसंबर। 27 दिसंबर को भी एक नया डे होता है, महामारी की तैयारी का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, international day for epidemic preparedness. ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। बताइए राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 11 जनवरी को। तो हर साल 11 जनवरी को national human trafficking awareness day के रूप में मनाया जाता है। मनाने का उद्देश्य क्या है? मानव तस्करी पीड़ितों की दुर्दशा के बारे में जागरूकता बढ़ाना और उनके अधिकारों को बढ़ावा देना और उनकी रक्षा करना। तो याद रखना राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस 11 जनवरी को। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, देश में पहली बार स्टार्टअप इंडिया नवाचार सप्ताह यानी कि इनोवेशन वीक का आयोजन कब किया गया? तो आंसर होगा 10 से लेकर 16 जनवरी तक। तो स्टार्टअप इंडिया नवाचार सप्ताह ये देश में पहली बार हुआ है इसका आयोजन, इसलिए प्रश्न मैं आपको बता रहा हूँ। 10 से लेकर 16 जनवरी तक ये हुआ और इसका उद्देश्य क्या था? जितने भी स्टार्टअप्स हैं, जितने भी बैंक्स हैं और जितने भी निवेशक हैं, इन सबको एक मंच प्रोवाइड करना, एक मंच पर लेकर आना ही इसका उद्देश्य है। और किसने इसको शुरू किया? तो हमारे वाणिज्य और उद्योग मंत्री जो है पीयूष गोयल, उन्होंने। और आपको याद होगा स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स एंड IT ministry ने एक पोर्टल को लॉन्च किया था, उसका नाम बता सकते हो क्या? समृद्ध पोर्टल। और आपसे पूछा जाए यूनिकॉर्न कंपनीज के मामले में भारत कौन से स्थान पर है, तो तीसरे स्थान पे। पहले पे यूएसए है, दूसरे पे चाइना है। यूनिकॉर्न कंपनीज किसे कहते हैं? जिनकी वैल्यू, मार्केट वैल्यू एक बिलियन डॉलर से ज्यादा की होती है। बढ़ते आगे। अब बताइए राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया गया? 12 जनवरी को। आप जानते हो भारत में हर साल 12 जनवरी को नेशनल यूथ डे के रूप में मनाते हैं, क्योंकि इस दिन स्वामी विवेकानंद जी का जन्मदिन होता है और इस बार हमने उनकी 159th जयंती मनाई है। सबसे इंपॉर्टेंट रहेगी इस बार की theme it's all in the mind. और स्वामी विवेकानंद जी से आपको याद आएगा, इनके नाम पे एक योग विश्वविद्यालय भी है। कहां पर? लॉस एंजलिस में। भारत के बाहर ये पहला योग विश्वविद्यालय है। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं, ये तो क्या देखो राष्ट्रीय युवा दिवस, एक अंतरराष्ट्रीय युवा दिवस होता है जो हम 12 अगस्त को मनाते हैं, उसी दिन हम हाथी दिवस के रूप में भी मनाते हैं। अच्छा बताओ, अभी 25वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ पे हुआ? पुडुचेरी में हुआ था ये, 12 से लेकर 16 जनवरी तक, जिसकी थीम थी सक्षम युवा सशक्त भारत। और आपको याद होगा पिछले साल 2021 में हमारे शिक्षा मंत्रालय ने युवा लेखकों को सलाह देने के लिए प्रधानमंत्री युवा योजना शुरू की थी। यहाँ पे युवा का मतलब हो गया यंग अपकमिंग वर्सेटाइल ऑथर्स। और एक इंडेक्स भी आया था, ग्लोबल यूथ डेवलपमेंट इंडेक्स 2020, उसमें भारत 122वें स्थान पे था और टॉप पे था सिंगापुर। तो ये भी कुछ पॉइंट्स मैंने आपको रिलेट करके बताए, इनको याद रखना, बढ़ते आगे। तो बताइए अभी प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया गया? 9 जनवरी को। क्यों मनाते हैं? तो हर साल 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस हम लोग मना रहे हैं। क्यों मनाते हैं? क्योंकि 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। उन्हें महानतम प्रवासी की उपाधि भी मिली है। और मैंने आपको बताया था 9 जनवरी को गुरु गोबिंद सिंह की जयंती भी है, जिसे हम प्रकाश पर्व के रूप में मना रहे हैं। ये सिखों के दसवें गुरु थे। अच्छा, महात्मा गांधी जी से कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं जो अक्सर एग्जाम में रिपीट होते हैं, जैसे कि चंपारण सत्याग्रह ये कब हुआ था? 1917 में बिहार में हुआ था और महात्मा गांधी जी का ये पहला सत्याग्रह था, इसीलिए ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है एग्जाम में। चलो बताओ, महात्मा गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किस घटना के बाद समाप्त करने की घोषणा की थी? वैसे ये असहयोग आंदोलन शुरू कब होता है? 1920 में और खत्म होता है फरवरी 1922 में। किस घटना के बाद? चोरी चोरा घटना होती है ना, उसके बाद। ये गोरखपुर उत्तर प्रदेश की घटना है। इस घटना में हिंसा हो जाती है और उसके बाद महात्मा गांधी जी को असहयोग आंदोलन को 1922 में समाप्त करना पड़ा था। अच्छा बताओ, महात्मा गांधी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो 1924 के बेलगांव अधिवेशन की। और ये बेलगांव कहां पर है? कर्नाटक में। अच्छा, पूना पैक्ट किन के बीच हुआ? ये भी अच्छा प्रश्न है। महात्मा गांधी जी और बी आर अंबेडकर के बीच में हुआ था 1932 में। और किस जेल के अंदर होता है? यरवदा जेल में, जो कहां पर है? पुणे में है। तो ये ध्यान रखना आप, पढ़ते हैं आगे। अब बताइए, इस प्रश्न में आपको बताना है यूरोपीय संसद के अध्यक्ष का निधन हो गया, नाम क्या है उनका? डेविड सासोली। तो अभी यूरोपीय संसद के अध्यक्ष थे ये डेविड सासोली, जिनका भी निधन हो गया। वे पहली बार 2009 में यूरोपीय संसद के लिए चुने गए थे। और किस देश के थे ये? इटली के। अच्छा, वैसे तो आपकी crack exam एप्लीकेशन पे सारी Quiz अपलोड हो रही है, वहीं पे टॉपिक वाइज क्विजेस भी आपको मिल रही है, जैसे कि अपॉइंटमेंट, अवार्ड्स। तो ये निधन वाले जो ऑबिचुरीज क्वेश्चन होते हैं वो भी आपको वहां पे एक साथ मिल जाएंगे। जैसे वहां पे प्रश्न इस तरह से पूछा जाएगा कि बताइए किस देश की गोल्डन गर्ल के नाम से प्रसिद्ध अभिनेत्री का भी निधन हो गया। तो यूएसए की थी ये, इनका नाम था बेट्टी वाइट। और बताइए दुनिया के सबसे उम्रदराज महिला का भी निधन हो गया, उनका नाम क्या था? फ्रांसेस्का सुसानो, 124 साल की थी ये। और ये आखिरी जीवित महिला थी जिनका जन्म 19वीं शताब्दी में हुआ था। ये फिलीपींस से थी, लोग इन्हें प्यार से लोला कहते थे। और दुनिया की सबसे उम्रदराज टेस्ट क्रिकेटर का निधन हो गया, उनका नाम था इलीन ऐश, ये इंग्लैंड की थी। अच्छा, भारत की पहली महिला मनोचिकित्सक का निधन हो गया, उनका नाम क्या था? शारदा मेनन। पहले राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार का भी हमारे निधन हो गया, उनका नाम था ब्रजेश मिश्रा। भारत की पहली महिला कमेंट्रेटर थी चंद्रा नायडू, इनका भी निधन हो गया। भारत की पहली महिला कार्डियोलॉजिस्ट थी एस पद्मावती, इनका भी निधन हो गया। तो ये भी ध्यान रखना नाम, पढ़ते आगे।
अब आपको बताना है, अभी भारत के सबसे पुराने भालू का वन विहार राष्ट्रीय उद्यान में निधन हो गया, उसका नाम क्या था? गुलाबो। तो भारत की सबसे उम्र दराज मादा भालू थी ये, जिसका नाम था गुलाबो। और अभी मध्य प्रदेश के भोपाल में स्थित वन विहार राष्ट्रीय उद्यान और चिड़ियाघर में इसका निधन हो गया। गुलाबो ये देश का सबसे पुराना सुस्त भालू था। और गुलाबो से आपको याद आएगा गुलाब, बंगाल की खाड़ी में एक चक्रवात उठा था, उसका नाम था गुलाब। किसने नाम रखा था? पाकिस्तान ने। और देखो पशु की बात है तो तीन डे मैंने आपको याद करवाए थे। एक तो विश्व पशु दिवस, वर्ल्ड एनिमल डे, चार अक्टूबर को होता है। विश्व प्रयोगशाला पशु दिवस ये चौबीस अप्रैल को होता है। और विश्व कृषि पशु दिवस, world day for farmed animals, दो अक्टूबर को होता है। बताओ भारत का पहला सरकार द्वारा संचालित पशु एंबुलेंस नेटवर्क स्थापित किया आंध्र प्रदेश ने। और आपको याद होगा उड़ीसा में है नंदन कानन जूलॉजिकल पार्क, जहां पे देश की इकलौती बनमानुस थी जिसका नाम था बिन्नी, उसका भी मृत्यु हो गया था कुछ समय पहले। और बिन्नी से याद आएगा बन्नी, भारत की पहली टेस्ट ट्यूब भैंस का नाम है बन्नी। और अभी इसका बछड़े का जन्म हुआ था कहां पे? गुजरात में। याद रखना ये बढ़ते आगे। अब आपको बताना है कि अकादमी पुरस्कार जीतने वाले पहले अश्वेत अभिनेता का भी निधन हो गया, उनका नाम क्या है? सिडनी पोइटियर। तो सिडनी पोइटियर वे 1964 में लिलीज ऑफ the field में अपनी भूमिका के लिए बेस्ट एक्टर का अकादमी अवार्ड जीतने वाले पहले अश्वेत व्यक्ति बने थे। और इनको 1974 में ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के द्वारा नाइट की उपाधि भी दी गई थी और उन्हें जापान और यूनेस्को में बहामियन राजदूत के रूप में भी कार्य किया था। और 2009 में उन्हें राष्ट्रपति जो थे उस वक्त के ओबामा, उनके द्वारा सर्वोच्च अमेरिकी नागरिक सम्मान US presidential medal of freedom से भी सम्मानित किया था। अच्छा, अभी 2021 में नाइन्टी थर्ड ऑस्कर हुए थे, उसमें से चार पॉइंट याद रखना। बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला था नोमैडलैंड को, बेस्ट एक्टर चुने गए थे Anthony Hopkins the Father movie के लिए, बेस्ट एक्ट्रेस चुनी गई थी फ्रांसिस मैकडॉर्मेंड नोमैडलैंड मूवी के लिए, और best director Chloe Zhao Nomadland movie के लिए। ध्यान रखना ये भी बढ़ते आगे। अच्छा बताइए किस देश ने अपने गेटवे टू हेल को बुझाने की योजना बनाई है? तो आंसर होगा तुर्कमेनिस्तान। तो अभी तुर्कमेनिस्तान के जो राष्ट्रपति है गुरबांगुली बर्डीमुखामेदोव, उन्होंने देश के गेटवे टू हेल को बुझाने का आदेश दे दिया है। गेटवे टू हेल ये एक विशाल रेगिस्तानी गैस क्रेटर है जो दशकों से जल रही एक आग है। तो वे इसे पर्यावरण और स्वास्थ्य कारणों के साथ साथ गैस निर्यात बढ़ाने के लिए इसे बुझाना चाहते हैं। और बहुत से लोग ऐसा मानते हैं कि ये आग 1971 में सोवियत ड्रिलिंग ऑपरेशन में हुई एक गलती से लगी थी। देखो तुर्कमेनिस्तान की कैपिटल क्या होती है? एशगबत होती है, करेंसी है मन्नत और प्रेसिडेंट गुरबांगुली है। और ये जो गेटवे टू हेल है इसे नरक का द्वार भी कहा जाता है।
ये कराकुम रेगिस्तान में है तो इसका दूसरा नाम कराकुम की चमक भी है। अच्छा, तुर्कमेनिस्तान से और क्या प्रश्न बन सकता है? एक प्रश्न कुछ टेढ़ा घूम करके एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है कि शंघाई शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें आपने देखा होगा ज्यादातर आपके मध्य एशियाई देश है, जैसे कि कजाकिस्तान हो गया, किर्गिस्तान हो गया, उज्बेकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान हो गया, पाकिस्तान हो गया। लेकिन एकमात्र मध्य एशियाई देश शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में शामिल नहीं है। तो यही तो वो प्रश्न है और वो देश यही है तुर्कमेनिस्तान। अच्छा प्रश्न है ना, देखो। और 2022 के 26 जनवरी में जो मुख्य अतिथि हैं वो यही है मध्य एशियाई देश। अच्छा, अब एक प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा, दुनिया का सबसे बड़ा लैंड लॉक कंट्री कौन सा है? तो वैसे मैं आपको बता चुका हूं कई बार, इसका आंसर होगा कजाकिस्तान। अच्छा, कजाकिस्तान के साथ हम कौन सी एक्सरसाइज करते हैं? काजिंद एक्सरसाइज। कैपिटल इसकी है नूर सुल्तान। पहले अस्ताना थी लेकिन बाद में नाम बदलकर नूर सुल्तान कर दिया। करेंसी है कजाकिस्तानी तेंगे। और मैं आपको बता दूं, हम उज्बेकिस्तान के साथ भी एक एक्सरसाइज करते हैं डस्ट लिक। किर्गिस्तान के साथ भी एक एक्सरसाइज हमने किया खंजर नाम का, और कजाकिस्तान के साथ भी किया काजिंद नाम का एक्सरसाइज। तो सारी मैंने आपको एक साथ बता दी है, इनको ध्यान रखना। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, भारतीय रेलवे ने यात्रियों के खोए सामान को ट्रैक करने के लिए कौन सा मिशन शुरू किया? तो आंसर होगा मिशन अमानत। तो अभी रेलवे सुरक्षा बल ने यात्रियों के खोए हुए सामान को ट्रैक करने के लिए मिशन अमानत को शुरू किया है। मतलब कई यात्री होते हैं ना, अपना सामान ट्रेन वगैरह में भूल जाते हैं, रेलवे स्टेशन पे भूल जाते हैं। तो अगर रेलवे को उनका सामान मिलता है तो फिर वो क्या करेंगे, अब से उस सामान का फोटो वगैरह खींचेंगे, उसकी डिटेल वगैरह उसकी डिटेल वगैरह जो भी होगी उसको अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड कर देंगे, ताकि पैसेंजर है वहां पे अपने सामान को देख सके कि हाँ, पहचान सके कि मेरा ही सामान है और वहां से उसे आकर के कलेक्ट कर सके। यह है मिशन अमानत। आपको याद होगा वैसे रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स यानी कि रेलवे सुरक्षा बल का तो नाम ही बदल दिया गया, क्या हो गया? भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा। मेरी सहेली, ये भी भारतीय रेलवे ने महिलाओं की सुरक्षा के लिए एक पहल शुरू की थी मेरी सहेली नाम से। और मिशन कवच कुंडल, महाराष्ट्र की सरकार ने सभी को कोविड नाइन्टीन का टीका लगाने के लिए एक मिशन कवच कुंडल नाम से एक अभियान शुरू किया था। ऑपरेशन नंबर प्लेट, ये भी आपको याद होगा, रेलवे ने शुरू किया था इसको। रेलवे की जो नो पार्किंग जोन होती है, अगर उसमें काफ़ी समय तक, काफ़ी लंबे समय तक वाहन खड़े रह जाते हैं तो उनकी पहचान के लिए ये ऑपरेशन शुरू किया था। देखो, रेल मंत्री का नाम आपको याद रखना है, वर्तमान में है अश्विनी वैष्णव। पहले रेल मंत्री थे जॉन मथाई। और मैंने कई बार अभी आपको बताया है, विनय कुमार त्रिपाठी हमारे नए रेलवे बोर्ड के चेयरमैन और सीईओ बन गए हैं। बढ़ते आगे।
अच्छा बताइए, अभी किस देश में कोविड 19 के एक नए variant B dot one dot six four two dot zero या इसे I H U कह दीजिए, इसकी पहचान की गई तो आंसर होगा फ्रांस में। तो कोविड 19 का एक नया वेरिएंट मिला था जिसका नाम है B dot one dot six four two dot zero, ये पाया गया फ्रांस में, फ्रांस के मार्शले शहर में, और इसी को नाम दिया गया I H U. देखो दो वेरिएंट आपको और याद रखने, एक तो ओमिक्रॉन तो अभी आपको बताइए B dot one dot one dot five two nine, ये साउथ अफ्रीका से आया। एक कप्पा वेरिएंट भी याद रखो, वो है B dot one dot six one seven dot one, और डेल्टा वेरिएंट है B dot one dot six one seven dot two. बढ़ते हैं आगे। अब बताना है January 2022 में किस देश में कोरोना वायरस के नए संस्करण डेल्टा क्रोन की पहचान की गई, तो आंसर होगा साइप्रस। तो कोविड 19 का एक और नया वेरिएंट मिल गया जो कि है डेल्टा क्रोन। कहां पे? साइप्रस देश में। डेल्टा क्रोन को आप देखो तोड़ो तो क्या मिलेगा आपको, डेल्टा और ओमिक्रॉन। तो मतलब इस वेरिएंट में डेल्टा वेरिएंट और ओमिक्रॉन वेरिएंट के लक्षण आपको मिलेंगे, इसीलिए इसको बोल दिया दोनों को मिला करके डेल्टा क्रोन। ओमिक्रॉन तो आप जानते हो साउथ अफ्रीका से आया था, जो है B dot one dot one dot five two nine. अच्छा, अभी फ्रांस में भी एक कोविड का नया वेरिएंट मिला था B dot one dot six four two dot zero, या उसे I H U नाम दिया गया, ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए January 2022 में सी ड्रैगन 2022 बहुराष्ट्रीय अभ्यास ये कहां पे शुरू हुआ? तो आंसर होगा प्रशांत महासागर में। और इसका नेतृत्व किसने किया? अमेरिका ने। कहां पे? पश्चिमी प्रशांत में जो गुआम द्वीप है वहां पे जो एयरबेस है वहां पे। और किन किन देशों ने इसमें हिस्सा लिया? क्वाड देश, क्वाड के अंदर चार देश आते हैं, भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया। उसके अलावा साउथ कोरिया और कनाडा, मतलब टोटल छह देशों ने इसमें हिस्सा लिया। अच्छा, वैसे हम अमेरिका के साथ में कौन-कौन सी एक्सरसाइज करते हैं? हमने वज्र प्रहार नाम की एक्सरसाइज की थी 2021 में हिमाचल प्रदेश के बकलो में। युद्ध अभ्यास साल में दो बार किया था, एक तो फरवरी में किया था राजस्थान में और एक अक्टूबर में किया था अलास्का में। टाइगर ट्रम्प नाम की एक्सरसाइज करते हैं जो कि ट्राई सर्विस एक्सरसाइज है। एक कोप इंडिया भी करते हैं और एक मालाबार एक्सरसाइज भी होती है जिसमें और भी देश होते हैं, जैसे कि यूएस तो होता ही है, जापान भी होता है, भारत तो, भारत तो होता ही है, और इस बार ऑस्ट्रेलिया भी इसमें शामिल हुआ था। तो यूएस, जापान, भारत और ऑस्ट्रेलिया को ही क्वाड कंट्रीज कहा जाता है। बढ़ते हैं आगे। बताइए हाल ही में किस राज्य में लोसांग महोत्सव यानी कि नामसूंग महोत्सव भी आप इसको बोल सकते हो, ये कहां पे मनाया गया? तो आंसर होगा सिक्किम में।
तो लोसांग बोल दीजिए, नामसूंग बोल दीजिए, ये जो महोत्सव है ये हर साल सिक्किम में तिब्बती चंद्र कैलेंडर के दसवें महीने के अठारहवें दिन मनाया जाता है, जो कि फसल के मौसम की शुरुआत का भी प्रतीक है। और ये जो त्यौहार है ये भारत के अलावा नेपाल और भूटान में भी मनाया जाता है। देखो सिक्किम की कैपिटल गंगटोक होती है, मुख्यमंत्री है पीएस गोले और गवर्नर है गंगा प्रसाद। और अगर मैं आपसे पूछूं कि एक फुटबॉलर के नाम पे नामची सिक्किम में एक स्टेडियम बनाया जा रहा है, उन फुटबॉल प्लेयर का नाम क्या है? बाइचुंग भूटिया। ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। अब बताइए हाल ही में उत्तर प्रदेश के कितने गांवों को राजस्व गांव के रूप में घोषित किया गया? तो आंसर होगा चार को। तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने जिले में नेपाल सीमा के पास स्थित चार गांव को राजस्व गांव घोषित किया है। वो चार गांव कौन से हैं? भवानीपुर, टेड़िया, ढाकिया और बिछिया। और ये सभी गांव वंतागिया गांव है। वंतागिया समुदाय में वे लोग शामिल हैं जो कि औपनिवेशिक शासन के दौरान म्यांमार से पेड़ लगाने के लिए यहाँ पे लाए गए थे। इन चार गांव में करीब 225 परिवार हैं जिनमें 1500 से ज्यादा लोग रहते हैं। अच्छा, राजस्व गांव का मतलब क्या हो गया? तो एक राजस्व गांव परिभाषित सीमाओं के साथ एक छोटा प्रशासनिक क्षेत्र होता है। एक राजस्व गांव में कई गांव हो सकते हैं और ग्राम प्रशासनिक अधिकारी राजस्व ग्राम का प्रधान अधिकारी होता है। और इन गांव के लोगों को अब सरकार की सभी योजनाओं का लाभ भी मिलेगा। अच्छा, उत्तर प्रदेश की बात है ना, देखो उत्तर प्रदेश की कैपिटल लखनऊ है। लखनऊ लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है पूछेंगे तो गोमती नदी के किनारे। और हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, उनका निर्वाचन क्षेत्र भी लखनऊ ही है। और मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, जिनके ऊपर एक बुक लिखी गई थी अभी, the monk who transformed UP, जिसको लिखा था शांतनु गुप्ता ने, तो ये भी ध्यान रखना। गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए, अभी उड़ीसा सरकार ने मातृत्व अवकाश का लाभ 90 दिन से बढ़ाकर कितना कर दिया? तो आंसर होगा 180 दिन। तो अभी उड़ीसा सरकार ने याद रखना उच्च शिक्षा विभाग के तहत सहायता प्राप्त कॉलेजों की महिला कर्मचारियों के लिए मातृत्व अवकाश का लाभ 90 दिनों से बढ़ाकर 180 दिन कर दिया। इसके अलावा गवर्नमेंट जॉब के लिए जनरल कैंडिडेट्स की जो मैक्सिमम एज लिमिट है उसे 32 वर्ष से बढ़ाकर के 38 वर्ष करने का भी निर्णय लिया उड़ीसा सरकार ने। देखो उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर है, मुख्यमंत्री नवीन पटनायक है। और अभी नवीन पटनायक जी ने एक बुक को लॉन्च किया था जिसका नाम है Gajapati a king without a kingdom, जिसको लिखा है अशोक बल ने, और यहाँ के गवर्नर है गणेशी लाल। बढ़ते आगे। अब आप बताइए अभी इंडिया स्किल्स 2021 नेशनल प्रतियोगिता में कौन सा राज्य टॉप पर रहा? तो आंसर होगा उड़ीसा। तो देश की सबसे बड़ी स्किल प्रतियोगिता है ये इंडिया स्किल्स 2021। याद रखना ये एक राष्ट्रीय प्रतियोगिता है और इसमें सबसे ज्यादा अवार्ड जीते हैं उड़ीसा ने, मतलब उड़ीसा टॉप पे रहा है इस इंडिया स्किल्स 2021 नेशनल प्रतियोगिता में। सेकंड नंबर पे महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पे केरल रहा, ध्यान रखना ये।